बिजनौर जिले में करवा चौथ का पर्व आज बड़ी धूमधाम और उत्साह के साथ मनाया गया। पूरे जिले में सुहागिन महिलाओं ने अपने पति की लंबी आयु और सुखी वैवाहिक जीवन की कामना करते हुए दिन भर का निर्जला व्रत रखा। जैसे ही रात आठ बजे के बाद चांद का दीदार हुआ, महिलाओं ने छलनी में चांद को देखकर व्रत तोड़ा और अपने पतियों के साथ यह विशेष पल साझा किया। दरअसल बिजनौर, धामपुर, नगीना, चांदपुर, नजीबाबाद, अफजलगढ़, किरतपुर, नहटौर, स्योहारा, हल्दौर और नूरपुर सहित सभी नगर, कस्बों और ग्रामीण क्षेत्रों में करवा चौथ का पर्व धूमधाम से मनाया गया। मंदिरों में पूजा अर्चना का दौर दिन भर चलता रहा और सुहागिन महिलाओं ने करवा चौथ की पूजा करके अपने पति के दीर्घायु होने की कामना की। हर तरफ त्योहार की रौनक और उल्लास देखने को मिला, जिससे शहर की गलियां भी सजी धजी नजर आईं। बिजनौर शहर के बैराज रोड स्थित अग्रवाल सेंटर पर करवा चौथ के खास मौके पर प्रशिक्षण एवं समाज सेवा संस्थान की ओर से एक रंगारंग दुल्हन प्रतियोगिता का आयोजन किया गया। प्रतियोगिता में सीनियर वर्ग में बरखा गुप्ता, शुचि राघव और पूजा अग्रवाल ने अपनी अद्भुत प्रस्तुतियों से सबका मन मोह लिया, जबकि जूनियर वर्ग में साक्षी गुप्ता, श्वेता गुप्ता और शालिनी अग्रवाल विजेता रहीं। करवा चौथ के दिन जिले की महिलाओं में विशेष उत्साह देखा गया। सजी धजी महिलाएं पारंपरिक परिधानों में सजकर एक दूसरे से मिलती रहीं और त्योहार की खुशियों को बांटती नजर आईं। यह त्योहार न सिर्फ धार्मिक आस्था का प्रतीक है, बल्कि वैवाहिक जीवन में प्रेम और समर्पण का भी प्रतीक माना जाता है। महिलाओं ने पूरे जोश और श्रद्धा के साथ करवा चौथ की पूजा की और रात को चांद का अर्घ्य देकर अपने व्रत को सफलतापूर्वक पूरा किया। जिले में करवा चौथ का यह पर्व हर साल की तरह इस बार भी विशेष रौनक और परंपराओं के साथ मनाया गया, जिसमें सभी नगरों और ग्रामीण क्षेत्रों की महिलाओं ने बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया। बिजनौर से नीरज कुमार की रिपोर्ट।
मेरा नाम सविता अग्रवाल है।
आज करवा चौथ का व्रत है किस तरह से आपने रखा है और मोहल्ले की काफ़ी महिलाएं भी आई हैं, किस तरह से लिया?
आज आज ये करवा चौथ का व्रत हम इतने अपने पति की दीर्घायु के लिए करते हैं, लेकिन एक दिन में अगर दीर्घायु होने लगे तो फिर कोई बात ही नहीं है। अगर हमें करना है तो अपने पति को सुख देना है, सुख देना है। और हम यही सोच के आज करते हैं कि हमें एक फंक्शन सा हो जाता है, खुशी महसूस होती है। बाजार से हम सामान खरीदते हैं, साड़ी खरीदते हैं, चूड़ियाँ खरीदते हैं और दुकानदारों की बिक्री होती है। एक करवा चौथ पर लोगों लाखों लाखों रुपए कमा लेते हैं, लेकिन इसलिए जिससे कि हम अपने एक खुशी पति के दीर्घायु के लिए, और इसमें सबसे पहले हम व्रत रखते हैं, बगैर निहार मुँह व्रत रहता है, पानी भी नहीं पीते हैं इसमें। और उसके बाद जब चंद्रमा निकलेगा तब हम बायना तारा दे, चंद्रमा देख के बायना निकालेंगे। और उससे पहले हम बीच में जब हम थोड़ा मनोरंजन के लिए हम कीर्तन कर लेते हैं थोड़ा सा, और उसमें दुल्हन प्रतियोगिता करते हैं, तो थोड़ा थोड़ा हमारा ये फंक्शन सा होता है।